जैसी रिराम दोस्तों, दोस्तों आज हम बात करेंगे, हमें दूसरों के प्रती करूना रखनी चाहिए एक बार संकर जी और माता पारवती स्वर्ख की सेर पर निकले पारवती जी ने दूर एक आदमी को भूख से तरडपते देखा उसे तरडपते हुए देखकर भी भगवान संकर आगे बढ़ गए पारवती जी से रहा नहीं गया उन्होंने इस पर प्रिसन किया कि आखिर क्यों भगवान संकर ने उस आदमी के प्रती दया नहीं दिखाई जबकि उन्हें तो करूना का सागर कहा जाता है संकर भगवान बोले तुम जानती नहीं हो देवी मनुश्य की आदत है अपने मन के बैकावे में आ जाना इस आदमी की सायता हे तू मैंने कई बार परिक्सा ली हर बार यह उस परिक्सा में एसफल साबित हुआ कभी अपने मन के कारण तो कभी अपने कर्मों के कारण पारवती जी को विश्वास नहीं हुआ इसलिए उन्होंने संकर भगवान से उस आदमी की सायता करने का निवेदन एक बार परिक्सा ली उन्होंने उस आदमी को अचानक खूब सारे खाने और अनाज से गेर दिया वे आदमी इतना खाना देख कर प्रिसन हो गया और तुरंत अपने पेट की भूख सांध कर ली कुछ ही सनों में भगवान संकर वहां एक भूख के खे रूप में पहुंचे और खाना मांगा पर उस वैक्ति ने अपने बविश्या की सुरक्षा के कारण उनकी मदद ने की और देखते ही देखते उसका सारा अनाज गायब हो गया भगवान संकर पार्वति जी से बोले देवी जिसे पता हो की भूख क्या होती है वह एसमर्त की सायता ने करे उसकी सायता क्या करना दूसरों के परती करूना तो इंसानी दर्म है पर यह वैक्ति उसे भी निभा नहीं पा रहा है पार्वती जी चुप हो गई और संकर जी के साथ आगे चल दी दोस्तों सनातन धर्म से जुड़ी ऐसी और भी रोचक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जै स्री राम